नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel TET pass all पर। हेलो।
हेलो। हेलो।
हाँ, हेलो।
हाँ, गुड इवनिंग सर।
हाँ, गुड इवनिंग।
पहले तो आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, जो आप इतना इन्फॉर्मेटिव मैसेज हम लोग तक पहुँचाते हैं। हो सकता
बस हम्म हम्म।
हो सकता है बातचीत में आपको मैं भी लगूँ कि मैं अवेयर नहीं हूँ, तो ये सच भी होगा, तो मैं डाँट भी सुन लूँगी, इसमें कोई मुझे शर्म नहीं आएगा। क्योंकि सर जानते हैं मैं 2011 की पास स्टूडेंट हूँ, लेकिन मेरी मेरा ऐसा मतलब उस एग्ज़ाम को पास करने के बाद ऐसा कंडीशन हो गया कि मुझे लगा कि उसको मुझे भूल जाना चाहिए, पहले अपना ये जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करना चाहिए।
हम्म हम्म।
तो मुझे बहुत सारा इन्फॉर्मेशन आज भी नहीं है।
अच्छा।
तो
अच्छा, अच्छा, तो कोई बात नहीं, होता है लाइफ में बहुत सारे फेजेज होते हैं, तो अप एंड डाउन चलते रहते हैं और जो इम्पोर्टेंट होता है हर कोई उसको ध्यान देता है।
हुँ।
तो आपकी लाइफ में जो कुछ इम्पोर्टेंट रहा होगा आप उसको ध्यान दे रही होंगी, तो इधर से ध्यान हट गया होगा।
हुँ। हाँ, लेकिन आपके मैंने वो कई सारे वीडियोज़ आए तो जो कन्वर्सेशन था, उसको मैंने सुना तो काफ़ी कुछ नॉलेज मिल चुका है मुझे, तो ज़्यादा परेशान तो मैं आपको करूँगी नहीं, क्योंकि आप इतना परेशान खुद हो जाते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
बस मुझे ये ये पता करना है सर, ये जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई है, मैं एक और बात बता देती हूँ, मैं स्टेट भी मैं बहुत दूर रहती हूँ, कोलकाता में मैं हूँ।
हम्म हम्म। अच्छा, अच्छा, इस वक्त आप वहाँ कलकत्ता में हैं।
हाँ, जैसे मैं एग्ज़ाम पास की तो फिर मैं चले आई कोलकाता।
<clears throat> हम्म हम्म। चलिए कोई बात नहीं, तो अब जो लेटेस्ट अपडेट है वो लेते रहिए, अब आगे जो करना है उस पर फोकस कीजिए।
हाँ, आपकी हेल्प चाहिए होगी क्योंकि सच में सर जैसे इतने सारे यूट्यूबर्स होते हैं ना, इतना फ़ॉल्स नॉलेज देते हैं कि जो मतलब और ज़्यादा पैनिक हो जाते हैं हम लोग। लगता है कुछ छूट गया, ये छूट गया, वो छूट गया, कोई व वहाँ से पैसे माँग रहा, कोई वहाँ से पैसे माँग रहा। मैं यूट्यूब देख के थोड़ा मैं पहले तो खुशी हुई कि चलो 72,000 में कुछ तो अपडेट आया, लग रहा अभी क्लोज़ नहीं हुआ।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो मैं फ़ोन की एक जगह तो उन्होंने मुझे 3000 रुपए माँगा कि आप य याची बन जाइए।
हम्म हम्म। <laughs> कितने दिन पहले की बात है?
ये 1 हफ़्ता पहले की बात है। फिर मुझे आजकल 22 तारीख को फ़ोन करने के लिए क्योंकि मैं ज़्यादा पूछ रही थी ना तो उनको लगा होगा कि मतलब शायद ये कुछ जानती हैं, तो कहा ठीक है आप 22 तारीख को फ़ोन कीजिए मुझे।
हम्म।
जैसे कि एक बार मैं याची बनी थी 2011 में, लेकिन मैं नहीं बनी थी क्योंकि बताया ना यहाँ कंडीशन
हम्म। नहीं, आपने बताया कि आप उनसे कुछ पूछ रही थी, तो आप अ, उनसे लगभग कितने मिनट बात की होंगी?
हुँ।
4-5 मिनट।
4-5 मिनट, 4-5 मिनट के बाद वो आपसे बात करना चाह रहे थे या फिर न डेट दे करके रखना चाह रहे थे?
नहीं। रखना चाह रहे थे।
हाँ, पैसा भी उनको चाहिए, आपको टाइम भी नहीं देंगे कि आप कुछ जानना चाहती हैं तो वो आपको बता दें, कुछ बताना भी नहीं रहता है इन लोगों को, क्योंकि उनको बातें ही नहीं करना, बस सिंपल सा है कि आप कागज़ दे दो, पैसे दे दो और फिर वो चाहे जो करेंगे, कोई मतलब मत रखो वो क्या कर रहे हैं।
हुँ। हाँ, हाँ।
वो टाइम हुँ, और उनसे अगर अ, कह दीजिए कि हम आपकी रिकॉर्डिंग करेंगे, फिर आप बात कीजिए, देखिए फिर फ़ोन तुरंत कट जाएगा, नहीं करेंगे वो बात।
और क हुँ।
और यहाँ हम बात करते हैं, अगला फ़ोन करता है, अननोन व्यक्ति होता है, हर कोई अननोन होता है, हम जानते तक नहीं हैं। और जब तक अगला व्यक्ति बात करना चाहता है 10 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा, 1 घंटा, डेढ़ घंटा, आप चैनल पे देखेंगे 1-1 घंटे के भी कन्वर्सेशन है।
हुँ। यही तो मुझे बहुत पसंद है सर, क्योंकि हाँ।
तो जितने देर जितने देर अ, सामने वाला जब तक क्वेश्चन करता रहता है, जब तक वो जिज्ञासा दिखाता है कि हाँ, वो जिज्ञासा रख रहा है, सीखना चाहता है, समझना चाहता है, क्या हुआ, क्या नहीं हुआ और उसके अंदर अभी भी जो है कहीं न कहीं ये चीज़ है कि अ, क्वेश्चन आ रहे हैं मन में कि डाउट्स जो भी हैं, उसे क्लियर करना है, तब तक वो पूछता रहता है और हम बताते रहते हैं। फिर उसमें भी कहीं डाउट होता है, वो भी पूछता है, बताते हैं। तो जब तक उसके सारे डाउट्स नहीं क्लियर हो जाते हैं, तब तक हम बात करते हैं। लेकिन अगर कोई जो है जब उल्टा-सीधा कोई बोलता है तो फिर मेरी भी मजबूरी हो जाती है कि भैया फ़ोन रखो।
हाँ, नहीं लेकिन आप बोलते हैं सही बोलते हैं, जो देखिए जो जैसा होगा वो उसको वैसा लेगा। हाँ, हम कमज़ोर हैं, आपकी बात हमको डाँट पड़ी तो चलो ठीक है मुझे अपने अंदर अपडेट करना है।
हुँ।
तो हम इतने सारे Youtube चैनल देख के अप अपडेट हो गए हैं, वरना हम तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति क्या होता है हालाँकि टीचिंग लाइन से मैं जुड़ी हूँ, कोलकाता में ही, लेकिन सच में जैसा लोग बोलते हैं कि कितना फ़ालतू सा आया है कि उम, मतलब इंग्लिश मीडियम नहीं रहेगा, उसी समय मैं विश्वास करती थी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। <laughs> मतलब लोग जो है, आप जिनकी भी बात की है कि लोग ऐसा बोलते हैं, वो लोग अपने आप को एक तरफ रख लें और जब कोई चीज़ तैयार करती है गवर्नमेंट लेकर के आती है, तो जब कोई भी चीज़ तैयार होता है, उसमें कितने लोगों का नाम है, कितने लोगों ने सहयोग दिया उसको तैयार करने में, ज़रा उनको देख लें, वो कितनी डिग्रियाँ रखे हैं और कितने सारे लोग हैं।
हाँ।
फॉर एग्ज़ाम्पल में ले लें, आप एनसीईआरटी की कोई भी बुक उठा लीजिएगा, क्लास 1 से लेकर के क्लास 12 तक की।
हुँ।
सिर्फ़ पहला पेज देखिएगा जहाँ पर जो है जिनके सहयोग से वो बुक तैयार किया गया है, नाम पढ़िएगा। क्लास 1 का बुक होगा, उसमें भी कम से कम 50 नाम मिलेंगे। मतलब एक बुक अ, लिखने के लिए, तैयार करने के लिए 50 से ज़्यादा लोग और वो भी बड़े-बड़े प्रोफ़ेसर्स वगैरह सब लोग मिल करके, वो भी एक जगह से नहीं, कोई दिल्ली का होगा, कोई कलकत्ता का होगा, कोई बैंगलोर का होगा, उसमें आप नाम पढ़िए, इतने सारे लोग और उसमें भी लोग जो है कहते हैं कि अरे ये अच्छा नहीं है, ये खराब है।
हुँ।
भाई इतने लोग बैठ करके, मंथन करके तब कोई चीज़ तैयार कर रहे हैं, तो उतने सारे लोग मूर्ख तो होंगे नहीं।
हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ।
अगर आपको लग रहा है गलत है और उतने सारे लोग मिल कर के तैयार किए हैं पूरे भारत के लिए, तो कहीं न कहीं अगर आपको लग रहा है कि वो लोग गलत किए हैं, तो उसमें मूर्खता मान लेना चाहिए कि हम ही कर रहे हैं।
हुँ। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, क्योंकि सर हम लोग को नॉलेज नहीं रहता है और ऊपर से टीचर्स ही बोलते हैं और कोई क्या टीचर्स खुद ही बोलते हैं, क्योंकि उन लोगों को अपना फ़ायदा दिखता है कि हम तो ये सब्जेक्ट लेके पढ़े हैं, तो इसको ज़्यादा मत
हुँ, हुँ। हुँ। हाँ, एग्ज़ैक्टली एग्ज़ैक्टली लोगों का क्या है परसेप्शन जो होता है, वो इस पर्पज़ से होता है, कि मेरा लाभ हो रहा है या मेरा नुकसान। लाभ हो रहा है तो अच्छा है, मेरा स्वार्थ सिद्ध हो रहा है तो सब ठीक है, नहीं हो रहा है मेरा स्वार्थ सिद्ध, मेरा लाभ नहीं हो रहा है तो ये चीज़ खराब है, गलत
हाँ, बस बस बस। हाँ। तो उसको खराब बोल देंगे, हाँ, लेकिन हम उस टाइप के नहीं हैं, मुझे पता है मैं भी कहीं कमी मेरा कमी है, मेरा तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन भी नहीं है, फिर भी मैं खुश रहती हूँ। जैसे आप हैं ना सर, डिट्टो कॉपी मैं हूँ आपकी, जैसे कुछ गलत होता है तो अगर मेरा नज़र पड़ता है ना, तो मुझे लगता है इसको सुधार करना चाहिए।
है। हुँ। हुँ, हुँ। हम लगभग 3 साल से लोगों से फ़ोन पर बात करते हैं, ऑडियो डालते हैं और इन 3 सालों में हम बताएँ कि हमारे उम, नॉलेज में इतना इतना इम्प्रूवमेंट आया भर्तियों को लेकर के, पहले हम कुछ नहीं जानते थे, हम भी 2011 वाले ही थे, बस उसमें जो कुछ हम देख रहे थे जब से वही जानते थे।
हुँ।
लेकिन जब से लोगों को कॉल आने लगे, तो आज के तारीख में हम शिक्षा मित्र से भी बात कर लेते हैं, बीटीसी वाले से भी बात कर लेते हैं, विशेष बीटीसी जो पुरानी भर्तियाँ 2004, 7, 8 वाले उनसे बात कर लेते हैं।
हुँ।
उन लोगों से बात करते-करते हमें पुरानी चीज़ मालूम हो गए सारे। शिक्षा मित्र मैटर तो हम जानते थे थोड़ा-थोड़ा, लेकिन शिक्षा मित्र से पहले एक योजना थी अनौपचारिक शिक्षक का, वो हमें नहीं पता था, सुनते थे अनौपचारिक शिक्षक, लेकिन हमें नहीं पता था, तो हम इस पर कभी चर्चा नहीं करते थे।
हुँ।
लेकिन एक बंदा जो है राँची का या कहाँ का फ़ोन किया, वो बंदा जो है 50 साल की उम्र है इस वक़्त और वर्तमान में वो सब्ज़ी बेचते हैं।
हुँ।
और वो अनौपचारिक शिक्षक रहे हैं 1999 2001 में, 2 साल, 3 साल रहे।
अच्छा। अच्छा।
तो अनौपचारिक शिक्षा के बारे में आज तक हमसे किसी ने चर्चा डिटेल में नहीं किया था, कोई नहीं बताया था, सुनते थे सिर्फ़, हमें पता भी नहीं था, इसलिए हम इस पर बात नहीं करते। अभी मुश्किल से 1 हफ़्ता हुआ है, वो ऑडियो भी हमने डाला है, तो उनसे जब मेरी बात हुई तो उनसे हमें सीखने को मिला।
हुँ।
हालाँकि वो मेरे पास जिस पर्पज़ से फ़ोन किए थे, उनका पर्पज़ पूरा नहीं हुआ क्योंकि वो जो चाहते थे हमने उनको साफ बता दिया भैया आपके लिए कहीं कुछ भी नहीं है। उनको हो सकता है अच्छा ना लगा हो, ख़ैर लेकिन फिर उनसे बहुत सारी बातें हुई, तब मालूम हुआ कि अनौपचारिक शिक्षक की एक योजना चली थी, जो कि 2 साल बाद बंद कर दी गई, तो वो सारी चीज़ें हमें उनसे पता चली।
हुँ।
तो लोग जब कॉल करते हैं, बात करते हैं, तो पुरानी चीज़ें जो है, जो वो देखे हैं, वो रहे हैं उस वक़्त, तो वो भी हम अ, उनसे सुनते हैं, सीखते हैं।
हुँ।
तो जो कुछ हम समझ रहे होते हैं, उसमें कहाँ पर क्या चीज़ और नया ऐड करना है, कहाँ गलती हम कर रहे हैं समझने में, उसमें सुधार करते हैं। तो लोग ये चीज़ नहीं करना चाहते हैं, बस वो कोई चीज़ अपने माइंड में भर लिए हैं, जो चीज़ उनको सही लगता है वो सही, जो चीज़ गलत लगता है गलत भर लिए, बस उसी पर वो रहना चाहते हैं, उसमें कोई बदलाव वो स्वीकार नहीं करना चाहता और उसी का और उसी का फ़ायदा ये लोग उठाते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
बस ₹2000 दे दो, ₹3000 दे दो, ₹5000 दे दो।
हुँ। हाँ।
मैं तो 2 बार याची बनी सर पता है इस 2011 में।
अच्छा।
एक क्योंकि मैं कोलकाता में थी, तो अपने हस्बैंड को मैं देती थी कि देखिए वहाँ क्या हो रहा क्योंकि उम, थोड़ा मैं प्रेग्नेंट हो गई थी आके म ऊपर से ट्विन्स बेबी ब पैदा हुए थे, फिर मेरा आइज़ का भी प्रॉब्लम हो गया था, तो पॉसिबल नहीं था कि मैं जाके वहाँ काउंसलिंग भी करा लूँ।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
इस सिचुएशन में मैं थी। तो मैं अपने हस्बैंड को बोल दी थी छूट गया था मेरा कोई काउंसलिंग मेरा हुआ नहीं, तो फिर मैं अपने हस्बैंड को पैसा दे के याची बन गई, लेकिन जिस ल ये भी किसी और के हाथ में दे दिए हैं, तो जब वो जो हिमांशु राणा वाले हुआ ना कितने सारे याची लोग का उसी में मैं थी, हैं?
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
लेकिन जब मेरा नहीं नाम नहीं आया तब हम लोग पूछा गया जिसको दिए थे तो बोला वो किसी और को दे दिया था, मतलब वो पैसा इधर से उधर हो गया। फिर सेकंड टाइम फिर याची फिर बने, जस्ट जैसे उन लोग का हो गया ना, 800 कुछ लोगों का हुआ था शायद।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। 839।
हाँ, तो हम लोग का नाम ही नहीं था, वो बोला वो लड़का कि नहीं हम लोग का पैसा कोई बीच में ही खा गया। हम कहा हो सकता है भाई उतना नॉलेज नहीं था, ऐज कम होने की वजह से इतना दो पता भी नहीं चला।
हुँ। <chuckles>
फिर हम लोग दिए 3000 रुपए, नहीं इस बार साढ़े 3000 दिए थे। नहीं, इस बार साढ़े 3000 दिए थे।
अच्छा।
उसके बाद कुछ अ, नंबर-वंबर आया कि इतने नंबर पे आपका है, लेकिन उसके बाद 2017 के 18 में पता चला ये पूरी तरह क्लोज़ हो चुका है, तो हम लोग वैसे ही सो गए, हम कहे छोड़ो जाने दो, नहीं नसीब में नहीं था। मैं कोलकाता में हूँ, कोलकाता में मैं यहाँ अच्छे ही विद्यालय में हूँ, क्रिश्चियन विद्यालय है, अच्छा ही है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
उसी में मैं हूँ इस समय तो मैं भी बस ओके थी सोच के, लेकिन फिर अभी अचानक से हुआ तो मुझे लगा कि छूटना नहीं चाहिए इस बार, क्योंकि अगर इस बार छूट गया तो मेरा बहुत मुश्किल होगा।
हुँ, हुँ।
तो क्या सर इसका कुछ चांसेज़ है?
देखिए, जो पुरानी भर्तियाँ हैं, चाहे अभी हाल-फिलहाल में 5 साल पहले हुई है 69,000 या फिर उससे पहले आई है 68,500 उससे पहले 12,460, 16,000, 15,000, 10,000 उससे पहले 72,825 उससे भी पहले 2008, 7, 2004 की जितनी भर्तियाँ हैं, जितनी भी पुरानी हैं।
हुँ। हुँ।
उन पुरानी भर्तियों में किसी को भी नियुक्ति नहीं मिलना है। अगर मिलता भी है किसी को, तो कोई ख़ास इस केस होगा, स्पेशल होगा, एकदम अलग होगा, उसके साथ एकदम नाइंसाफ़ी हो गई होगी, उसके लिए कोई कोर्ट ऑर्डर स्पेशली अलग से होता है, तो ही हो सकता है, अदरवाइज़ किसी के लिए कुछ नहीं होना है पुराने मैटर में।
हुँ। हुँ। हुँ।
वो सब जो है मैटर खत्म हो चुके हैं और कोई भी व्यक्ति जब काम करना है उसे, तो वो एक काम को 4 बार में करने की जगह वो चाहेगा एक साथ कर ले।
अच्छा। हुँ, हुँ।
यानी अगर पुराने लोगों को नियुक्ति देना है, तो पुरानी भर्तियों को खोलकर फ़ाइल उनमें क्यों उलझना चाहेगा, वो करेगा तो नए तरीके से एक ही बार करके खत्म करेगा। इसी वजह से कोर्ट ऑर्डर जितने भी लोग लेकर आए हैं, किसी को नियुक्ति गवर्नमेंट ने नहीं दिया, कि अब हम जो आगे प्लान कर रहे हैं, जो गड़बड़ियाँ हैं उसको सुधार लेते हैं, फिर एक ही बार जो है नियुक्ति देंगे और उसके बाद चूँकि सारी जो गड़बड़ियाँ थी वो सुधर जाएँगी और आगे नए तरीके से सब कुछ होगा, तो फिर विवाद नहीं होगा।
अच्छा।
और 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने भी यही कहा है कि सारे विवाद को जो है खत्म कीजिए, नए नियम बनाइए, नई योजनाएँ बनाइए, नई नीति बनाइए और नए तरीके से सब कुछ कीजिए और उसी कोर्ट ऑर्डर का पालन हो रहा है।
इ- इसी को वर्षावार कहें आप ना, जैसे कि वर्षावार देंगे, ये थोड़ा मुझे डिटेल में।
हाँ, तो इसके लिए जो है आप जब राष्ट्रीय शिक्षा नीति पढ़ेंगी, आरटी एक्ट पढ़ेंगी, तो उसमें से बहुत सारी चीज़ें आपको ऐसी मिलेंगी जो हम बताते हैं उससे रिलेट करेंगे तो सब समझ में आएगा।
हाँ।
गवर्नमेंट को जितने भी स्कूल हैं उनमें जितने शिक्षकों की ज़रूरत है, जो नए मानक हैं उन मानकों को ध्यान में रखकर सारे पद भरने हैं और पद इतने ज़्यादा हैं कि जो है यूपी की अगर सिर्फ बात कर लें तो यूपी में ही करीब करीब आठ लाख पद बन रहे हैं, दो लाख से कम जो है परमानेंट शिक्षक हैं, छह लाख से ज़्यादा पद यहीं खाली हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म।
तो अब ये इतने सारे पद खाली हैं, इनको भरना है इस और ऐसे जैसे यूपी में है ऐसे हर राज्य में है।
अच्छा।
तो केंद्र सरकार नई योजना लेकर आने जा रही है, जैसे शिक्षा मित्र योजना एक बार आई थी तो उसमें एक लाख बहत्तर हजार शिक्षा मित्र रखे गए। तो ऐसे ही नई नई योजनाएँ लेकर आने जा रही है।
हम्म।
पहले तो ये जितनी भी शिक्षा मित्र या अन्य संविदा वाली योजनाएँ हैं इनको बंद कर रही है, वो भी परमानेंट भरे जाएँगे, जो खाली हैं वो भी भरे जाएँगे।
हम्म।
तो लाखों पद खाली हैं, इनको भरने के लिए नई योजना की घोषणा होने वाली है, हर कक्षा में शिक्षक योजना। और उसके तहत गवर्नमेंट का प्लान है कि जो पुराने लोग हैं वो कहीं ना कहीं किसी न किसी भर्ती में आवेदक रहे, लेकिन उस वक्त चाहे जो हुआ उनको नियुक्ति नहीं मिल पाई और फिर लगातार वो प्रयास कर रहे हैं और कहीं ना कहीं प्राइवेट में या संविदा वो पढ़ा रहे हैं।
अच्छा तो हम्म। हम्म। हम्म।
अनुभवी लोग हैं, मैक्सिमम लोग उसमें अनुभवी हैं और ऐसे भी लोग हैं जिनकी उम्र ज़्यादा हो गई है, अब वो किसी भर्ती में शामिल भी नहीं हो पाएँगे।
हम्म।
और ये वो लोग हैं जिनको पर्याप्त मौका भी नहीं मिला, जैसे 2011 में टेट हुआ, एक बार मौका मिला, फिर इसका बीएड वाले लिए नहीं जा रहे थे।
हम्म हम्म। हम्म। हाँ हाँ।
बहुत सारी चीज़ों को ध्यान में रख करके गवर्नमेंट आगे प्लान की है और इसी के लिए उन्होंने टेट को आजीवन किया है कि जब हम ये काम शुरू करें तो टेट वाली समस्या ना आए, क्योंकि कुछ लोग पहले TET पास तो कर लिए हैं लेकिन अब वो फिर उसके बाद नहीं पास कर पा रहे हैं और उनका टेट एक्सपायर हो गया है।
हाँ हम्म। हम्म।
तो इसी को ध्यान में रख करके 2021 में टेट को आजीवन किया गया है।
अच्छा।
तो जो हम्म हम्म।
तो क्या हाँ हाँ सर, आप बोले जो। हम्म।
तो आगे जो कुछ होने जा रहा है उस पर फोकस कीजिए। आगे जो है राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत केंद्र सरकार अपनी भर्ती करेगी और राज्य सरकार जो भर्तियाँ कर रही है वो अपना करती रहेगी। तो राज्य सरकार सुपर टेट जैसे उनहत्तर हजार में कराई, अड़सठ हजार में कराई, वो तो करवाएगी।
अच्छा।
आगे जो भी पद उनके पास हैं खाली, पचास हजार साठ हजार जो भी खाली होंगे, वो सुपर टेट लेकर आएँगे।
हम्म। हम्म।
उस पर जैसे होता है हर बार सुपर टेट से भर्ती वैसे ही होगा।
हम्म।
लेकिन ये जो हर कक्षा में शिक्षक योजना है ये केंद्र सरकार लेकर आएगी, केंद्र सरकार करवाएगी, इसमें सुपर टेट नहीं होगा। सिर्फ और सिर्फ इसमें ये देखा जाएगा कि आपने teacher training बीएड BTC DElEd कुछ किया है या नहीं किया है।
हम्म। और सीटेट?
इसके बाद इसके बाद टेट या फिर सीटेट पास हैं या नहीं है प्राइमरी वाला, बस दो ही चीज़ देखा जाएगा।
अच्छा तो केंद्र सरकार भी इस टेट मानेगी?
राज्य के अंदर नियुक्ति होना है और केंद्र सरकार भर्ती करवाएगी, या तो केंद्र वाला सीटेट पास होना चाहिए या फिर जिस राज्य में ये होगा, जैसे आप यूपी से बिलोंग करती हैं तो यूपी का।
हाँ। हाँ हाँ, नहीं नहीं, यूपी यूपी से ही बिलोंग करते हैं और यूपी में आने के लिए हम बीएड की और TET पास किए थे।
हाँ। अच्छा, तो यूपी वालों के लिए यूपी वालों के लिए यूपी का, बिहार वालों के लिए बिहार का, अन्य राज्यों के लिए जो जहाँ का होगा वहाँ का।
लेकिन ऐस- हम्म।
तो सीटेट या फिर राज्य का टेट कोई एक जो है अगर पास है, दोनों है तो और अच्छी बात है, लेकिन कम से कम कोई एक जो है प्राइमरी वाला पास अगर है और वो व्यक्ति 2011 से 2018 के बीच का है, खास तौर पे उन्हीं लोगों को पहले लेने की योजना है।
हम्म। हम्म। अच्छा। अच्छा, अब मुझे लग रहा था कि सबसे पहले 2011 वाले को चांस दिया जाएगा, जितने भी TET पास हैं।
देखिए हमारी जो जानकारी में है वो ये है कि पहले चरण में तीन लाख के आसपास पद भरे जाएंगे, तो तीन लाख को अगर हम काउंट करते हैं तो ग्यारह से अट्ठारह तक वाले उसमें आ जाते हैं।
हम्म।
अब अब ये जो है संख्या तीन लाख है, तो तीन लाख को एक दिन में कोई काम जो है करना, नियुक्ति पत्र देना है, कुछ भी थोड़ा सा बड़ा काम हो जाएगा।
अच्छा। हम्म।
तो इसको थोड़ा सा हो सकता है पांच दिन में करें, दस दिन में करें, पार्ट पार्ट तो बांट देंगे ना।
ओ,
तो पार्ट पार्ट अगर बांटना होगा तो कैसे करेंगे?
अच्छा अच्छा।
पहले नंबर पे ग्यारह वालों को कर देंगे, फिर 2012 वालों को, 2013 वालों को।
अच्छा अच्छा, इस टाइप से ही।
हाँ, अब चाहे वो एक ही दिन सबको दे दें, अच्छा अलग अलग दिन दें, कुल मिला के आप ग्यारह वाली हैं तो हर हाल में आप तो टॉप पर रहेंगी ही।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। अच्छा सर, जैसे कि हम लोग का तो जूनियर में, जूनियर का जो हम लोग TET पास किए थे, लेकिन उसमें सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन तो नहीं और मैं कर भी नहीं पाई सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन।
हम्म हम्म।
तो क्या वो वो टेट का सर्टिफिकेट तो मेरा बेकार ही हो गया इस एक तरह से।
पहली बात तो वो एक्सपायर अगर हो गया तो वो तो लाइफ टाइम हो गया है, आजीवन हो गया। दूसरी बात, आप जो जूनियर का TET पास हैं तो या तो आपने आर्ट्स से किया होगा या तो साइंस से किया होगा, क्या था आपका?
हम्म। आर्ट साइड, आर्ट साइड। हम्म।
तो आर्ट्स से, तो जूनियर में अभी तक आर्ट्स साइड हो या साइंस साइड हो, दोनों में कॉम्बिनेशन देख करके भर्ती तो नहीं हुई है,
हम्म। नहीं हुई है।
प्रमोशन के थ्रू ही हुआ है ज्यादातर।
अच्छा
और 2013 में भर्ती आई थी उनतीस हजार, तो वहां पर बस देखा जा रहा था कि साइंस वाले हैं तो बायो है या नहीं, और मैथ या फिजिक्स केमिस्ट्री जो इस तरह की चीजें थी ये सब देखा जा रहा था।
अच्छा। अच्छा
और आर्ट्स वाले हैं तो उनका यही सोशल वाले एसएसटी वाले सब्जेक्ट देखे जा रहे थे। अब नई नियमावली तैयार हो रही है, इसमें कुछ नया लेकर के गवर्नमेंट आए तो वो फिर अलग बात है। अभी तक तो बस ये था कि आप आर्ट वाले हैं या साइंस वाले हैं, जो जिस बैकग्राउंड का है उससे मतलब और प्रमोशन उसी आधार पर कर दिया जाता था।
अच्छा। अच्छा, लेकिन इस बीच अभी जूनियर का कोई भी नियुक्ति निकली नहीं थी ना?
पहले कभी जूनियर में डायरेक्ट भर्ती होती ही नहीं थी, सिर्फ 2013 में एक बार निकली, वो भी साइंस वालों के लिए निकली थी।
अच्छा अच्छा।
उसके पहले भी नहीं और उसके बाद भी नहीं निकली है। अब जब आएगी तो नए नियम वगैरह रहेंगे, तो अब नए नियम के साथ होगा, तो आने पर पता चलेगा कि नया नियम क्या है।
ओहो, अच्छा, अच्छा, जैसे कि नया नियम तो यही देखे हम खान सर का यूट्यूब में देख रहे थे कि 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 अब कोई भी सब्जेक्ट साइंस भी ले सकता है और साइंस के साथ वो आर्ट का भी सब्जेक्ट ले सकता है।
<chuckles> वो बात कर रहे हैं ग्रेजुएशन करने की।
तो हाँ, हाँ, ग्रेजुएशन करने के, हाँ।
तो देखिए कोई भी पढ़ाई करके जब कोई जाता है आगे ग्रेजुएशन करके, तो वो पता नहीं क्या करने वाला हो सकता है वो बिज़नेस करे, हो सकता है वो जो है टीचिंग लाइन में आए, हो सकता है वो इंजीनियरिंग लाइन में आगे जाना चाहता हो, कुछ उधर कर ले, किसी न किसी फ़ील्ड में कोई तो जाएगा।
हुँ, हुँ।
तो ग्रेजुएशन में किसी को कोई बाध्यता ना रहे, क्या जिसका जिसमें इंटरेस्ट है वो पढ़ना चाहे, इसलिए इस तरह का जो है नया सिस्टम लाया गया।
अच्छा।
लेकिन जब हम अगर दिल्ली जाना चाहते हैं, तो हमें ये देखना पड़ेगा ना कि हम दिल्ली वाले ही बस में बैठें।
हुँ।
अब हमें रंग अच्छा लगता है हरा और एक बस हरे रंग की दिख गई, हम बैठ गए उसमें और वो हमें कहीं और लेकर चली गई, तो ये गलती किसकी है?
हुँ। हमारी गलती है।
<chuckles> तो हमें अगर दिल्ली जाना है और दिल्ली की बस चाहे जिस रंग की हो, हमें अच्छी लगती हो या ना लगती हो, हमें तो बैठना पड़ेगा।
हुँ। हुँ। हाँ, यार नहीं लगता, हुँ।
तो जिसको जिस फ़ील्ड में जाना है, उस फ़ील्ड के लिए जो पढ़ाई करना है उसको वही सब अ, सब्जेक्ट लेना पड़ेगा।
हुँ। हुँ।
उसी से संबंधित सारे सब्जेक्ट लेकर पढ़ाई करने होंगे।
हुँ।
अब उसका अलग से इंटरेस्ट है कि हमें ये पढ़ने का मन है, तो पढ़ ले, कोई दिक्कत नहीं है, रोका नहीं जाएगा। सब फ्रीडम दे दिया गया कि भैया आप 2 सब्जेक्ट ले लीजिए, इतिहास, भूगोल ले लीजिए, एक आप मैथ ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब आप कहीं किसी भर्ती में शामिल होने जाएँगे, तो वहाँ अगर कोई शर्त है, तो फिर वो आप झेलिएगा।
हुँ, हुँ। ओह! अच्छा, क्योंकि हुँ।
तो लोग बिना समझे जो है चीज़ों को आधा-अधूरा एक्सप्लेन करते हैं। ठीक है, खान सर ने बताया, वो सही चीज़ बताया होगा। लेकिन उसका आगे क्या रोल होगा, उसका आगे क्या परिणाम होगा, उस पर हो सकता है वो चर्चा ना की हो, इसलिए लोग समझ भी नहीं पाएँगे।
हुँ, हुँ। हाँ, हाँ। हुँ, हुँ।
और लोग इतना डिटेल में कोई भी, कोई न्यूज़ आता है, कोई भी खबर आती है, कोई भी उसके आगे-पीछे की बात नहीं करता है। बस न्यूज़ ही आया है।
हाँ, बस यो- यूट्यूब में चैनल बना दे और लाइक मिल जाए, ये सबका इंटेंशन रहता है। लेकिन आपका सर ऐसे नहीं रहता, आप पूरा डिटेल में बात करते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है कि हाँ।
जब तक कोई ये नहीं जानेगा कि अतीत में क्या रहा, कैसा रहा, वर्तमान में क्या चल रहा है और फ्यूचर की प्लानिंग क्या है, जब तक इतना नहीं जानेगा, वो सही निर्णय नहीं ले पाएगा।
हुँ। इसका हाँ। मेन फ़ोकस फीचर प- फ्यूचर पे होना चाहिए कि हाँ, हमारा कहीं ऐसा हो तो फ्यूचर ये इसका क्या होगा, ये तो बताना बहुत ज़रूरी रहता है।
बिल्कुल, अब कोई अब कोई व्यक्ति एक सब्जेक्ट अ, कला ले ले कि हमें जो है कला ड्राइंग करना बड़ा अच्छा लगता है, ड्राइंग का ले ले।
जैस- जैसे कि
दूसरा उसको थोड़ा मैथ में इंटरेस्ट हो, मैथ ले ले। तीसरा उसको कहे कि हमें जो है अ, मान लेते हैं पॉलिटिकल में इंटरेस्ट है या फिर केमिस्ट्री में है, कुछ इस तरह का ले ले।
हुँ।
अब जब इसको करके वो टीचिंग में आना चाहेगा, तो वो ना तो आर्ट साइड में जा पाएगा, ना ही साइंस साइड में जा पाएगा।
हुँ।
यहाँ पर अलग-अलग कॉम्बिनेशन है।
हुँ।
अब कोई हिंदी से करना चाह रहा है, टीचर बनना चाह रहा है, तो हिंदी के लिए अब वो कहे कि नहीं हम तो 3 भाषा पढ़ेंगे, एक हिंदी ले लेते हैं, एक अंग्रेज़ी ले लेते हैं, चाइनीज़ भी हम ले सकते हैं, बीएचयू में चाइनीज़ है, कोई बात नहीं हम चाइनीज़ ले लेते हैं।
हुँ।
अब वो हिंदी का टीचर बनने जब चलेगा, तो वहाँ कहा जाएगा भैया हिंदी के साथ संस्कृत चाहिए। अब वो कहेगा हम तो इंग्लिश भी पढ़े हैं, चाइनीज़ भी पढ़े हैं, कोई मतलब नहीं है उसका।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो उसको ये ध्यान देना होगा कि फ्यूचर में हम क्या करना चाहते हैं, तो हम इंग्लिश में कितने भी विद्वान बन जाएँ, लेकिन अगर हम हिंदी के टीचर के लिए आगे अप्लाई करना चाहते हैं, तो हिंदी के साथ हमें संस्कृत रखना पड़ेगा।
मुझे हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन ही मुझे पता नहीं था सर, हम लोग के यूपी में तो शादी के लिए पढ़ाया जाता था, ऐसा लगता था।
वो आपके साथ नहीं, हर किसी के साथ पहले भी था, आज भी है, कोई इतना डिटेल में बताता नहीं है और हम खुद भुक्तभोगी रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें हमने भी अपनी लाइफ़ में देखा है, झेला है और आज भी जो है उसके भुक्तभोगी हैं।
हाँ।
कोशिश यही रहती है कि लोगों को गाइड कर दिया जाए, बता दिया जाए, समझा दिया जाए।
हुँ।
एक व्यक्ति को भी लाभ मिल रहा है तो अच्छी बात है, कम से कम कोई तो आगे सही राह पर चलेगा।
हुँ।
जो गलतियाँ हमने किया है, वो गलती कोई और ना करे।
हाँ, हाँ, तभी हम लोग की गलती सुधरेगी। हाँ, ये तो बात सही है।
हुँ, और प्रयास ये रहता है कि जब हमारे ऑडियो लोग सुन रहे हैं, वो जब गलती किए हैं, ठीक है, कोई बात नहीं। वो अगर समझ जाएँगे सारी चीज़, तो अगर वो अ, जो है हर व्यक्ति जो है अगर 1-1 2-2 व्यक्ति को भी नॉलेज देगा, तो बहुत सारे लोगों तक ये नॉलेज पहुँच जाएगा, सही जानकारी पहुँच जाएगा।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। मैं तो थोड़ा एस्ट्रोलॉजी से भी जुड़ी हूँ ना सर, तो इसलिए सोचती हूँ अगर कहीं कुछ मिस्टेक दिख रहा है, अगर मेरे आँखों से दिख गया, उस उसको करेक्ट करना बहुत ही ज़रूरी है।
हुँ, हुँ।
नहीं नहीं तो ये हम लोग का इससे जो है सूर्य खराब हो जाएगा <laughs> और हम लोग को भी आगे जो है ऐसा एक छोटे से मिस्टेक की वजह बहुत बड़ा मतलब उसका फल मिलेगा, तो इसलिए हुँ।
हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल। कोई भी चीज़ आज अगर कहीं भी छोटा-सा भी मिस्टेक कहीं कोई कर रहा है, तो वो लाइफ़ का पार्ट है और कहीं न कहीं इफ़ेक्ट डालेगा उसकी वजह से चीज़ें अ, जो है या तो बनेंगी या तो बिगड़ेंगी।
हुँ। हुँ। और ज़रूर उसका फल ज़रूर मिलता है, ये भी
तो हर चीज़ रोल निभाता है। हाँ, बिल्कुल हर चीज़ रोल निभाता है लाइफ़ में।
हुँ। मेरा भी तो सर देखिए किस्मत सही था कहेंगे, क्योंकि मेरा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन ही था और जब मैं सेंट्रल स्कूल में गई वही कॉन्ट्रैक्ट वाले टीचर बनने के लिए, तब मुझे वहाँ मालूम पड़ा कि अरे मेरा तो सब्जेक्ट कॉ सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन ही नहीं है। अब मैं 3 साल फिर पढ़ूँ? तो इसलिए मैं चूज़ की नहीं मैं पढ़ूँगी नहीं अब, हैं?
<chuckles>
तो
बस जो कर लिया है अब उसमें जो है क्या कर सकते हैं आगे, आगे बढ़ते जाएँ। सेम मेरे साथ भी रहा है ग्रेजुएशन में मेरा भी कॉम्बिनेशन आज भी नहीं है। हमें लोगों ने कहा बहुत कुछ लेकिन हम पीछे नहीं जाना चाहे, हमें पीछे जाकर कुछ नहीं करना है, जो भी करेंगे अब आगे की तरफ बढ़ेंगे और आज तक हमने नहीं किया और जो लोग मेरे साथ के थे, मेरे कुछ सीनियर भी रहे और कुछ अ, साथ में सहपाठी भी रहे, तो वो सारे लोग जो है बैक जाकर के बहुत कुछ किए।
हाँ। हुँ।
किसी ने हाई स्कूल, इंटर, ग्रेजुएशन सब बदल डाला, नया कर लिया, अपना डेट ऑफ बर्थ तक चेंज कर डाला, सब कर डाला, परसेंटेज भी अच्छे-अच्छे ले आए, लेकिन आज भी वो भी जो है परेशान हैं।
हुँ। हाँ, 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 हाँ। हाँ।
तो जहाँ हम हैं वहीं वो भी हैं या ब- हम उनसे बेहतर कंडीशन में हैं, तो हम तो ये मानते हैं कि नहीं हमारा निर्णय सही था कि हम बैक नहीं गए, वो लोग बैक गए तो भी कोई लाभ नहीं मिला है।
क्या? हाँ, बस।
एग्ज़ैक्टली मैं भी यही की।
तो बस बैक नहीं जो हो चुका है, अब उसको
बे- हुँ, सर वैसे माइंड मत कीजिए, आपका क्या सब्जेक्ट था सर?
किसमें?
अ, वही बीए में, बीए नहीं सॉरी मतलब अ, ग्रेजुएशन में।
ग्रेजुएशन हमारा आर्ट्स का ही रहा है, बीए रहा है और हमारा जो रहा अ, वो इकोनॉमिक्स, इंग्लिश, सोशियोलॉजी और फाइनल में हमने इंग्लिश छोड़ दिया क्योंकि थोड़ा परसेंटेज का इ- इश्यू देखते हुए लगा कि इंग्लिश की वजह से डिस्टर्ब होगा तो फाइनल में इंग्लिश हमने ड्रॉप कर दिया।
सब्जेक्ट। हुँ।
2 ही सब्जेक्ट रहता है।
वही इकोनॉमिक्स के साथ आपको पॉलिटिकल साइंस या अ, हिस्ट्री लेते तो शायद आपका कॉम्बिनेशन बन जाता ना?
हाँ, अगर हम इंग्लिश से फाइनल किए होते, फाइनल में इंग्लिश रहता तो मेरा जो है लैंग्वेज में आगे बढ़ जाते।
हुँ। हुँ, हुँ।
लेकिन 2 ही साल इंग्लिश होने की वजह से लैंग्वेज में हम कुछ नहीं कर पाते हैं। और इकोनॉमिक्स है, तो इकोनॉमिक्स में जो है हम आगे कुछ करना चाहें सोशल में तो उसके साथ हमें एक कॉम्बिनेशन या तो हिस्ट्री या ज्योग्राफी दोनों में से कोई एक रखना चाहिए था क्योंकि आजकल अ, 4 में से 2 जो है हिस्ट्री या ज्योग्राफी अ, एक कंपल्सरी कर दिया गया है कहीं-कहीं पर।
अ हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
और या फिर हमने अगर सोशियोलॉजी से जब ग्रेजुएशन किया तो सोशियोलॉजी से मास्टर ही कर लिए होते तो सोशियोलॉजी में आगे फ़ील्ड बना अ, चले जाते।
हुँ। हाँ, सोशियोलॉजी में तो एक अ, एक कौन-सा पोस्ट आता है अ, याद नहीं।
हाँ, बहुत सारे आते हैं।
हाँ।
तो एक तरह से देखें तो सब खिचड़ी पका हुआ है।
<chuckles> मेरा भी सेम सोशियोलॉजी हम भी ऐसे किए हैं, <chuckles> मेरा भी सेम है छोड़ दिए थे।
ख़ैर तो तो ख़ैर जो भी जहाँ था जैसे था उसमें हमने फिर अ, उसी को वैसे ही लेकर के आगे हम बढ़ते जा रहे हैं और हमारा जो है आज के टाइम में हम जो कुछ भी कर रहे हैं, प्राइवेट जॉब कर रहे हैं, ट्यूशन कोचिंग पढ़ा रहे हैं, यूट्यूब चला रहे हैं, जो भी।
<chuckles> हुँ। हुँ, हुँ।
तो अब हम देख रहे हैं कि मेरा सब कुछ ठीक है, क्यों?
हुँ, हुँ।
इंग्लिश थोड़ी हमें आती है, इंग्लिश पढ़े हैं तो कम से कम इंग्लिश हम थोड़ा बहुत बोल लेते हैं, लोगों की इंग्लिश को समझ लेते हैं, कोई ऑर्डर आया पढ़ लेते हैं, उसका भी बेनिफिट हमें मिल रहा है, ठीक है?
हुँ, हुँ। हुँ।
उस अ, सब्जेक्ट से हम कुछ नहीं कर पा रहे हैं लेकिन उसका यूज़ तो कर रहे हैं हम, उससे बेनिफिट मिल रहा है।
हुँ, हुँ, हुँ।
इकोनॉमिक्स मेरा पीजी रहा है, तो इकोनॉमिक्स मेरा फाइनेंस से एक तरह से रिलेटेड हो गया तो आज के टाइम में बहुत सारी चीज़ें हैं, हर व्यक्ति चाहे कुछ भी करे लाइफ़ में, लेकिन अंतिम में फिर वो पैसा ही कमाता है।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो उस फ़ील्ड का हमें नॉलेज होने से बहुत सारी चीज़ें मेरे लिए समझना आसान हो जाता है, वही चीज़ें हम दूसरों को बताते हैं तो उनको जल्दी समझ में नहीं आता है, तो उसका भी बेनिफिट हमें मिल रहा है और अपना जो पढ़े हैं तो वो नॉलेज भी लोगों को देते रहते हैं।
हुँ, हुँ।
सोशियोलॉजी समाज को समझना, तो ये तो बहुत ज़रूरी है, तो वो भी पढ़े हैं, यानी ओवरऑल जो है, जो भी किए हैं, भले ही उस फ़ील्ड में स्पेशल कुछ करने के लिए हमारा कॉम्बिनेशन हो या ना हो, लेकिन ओवरऑल
हुँ। बिल्कुल। फिर भी सर आपका इंग्लिश तो है, तो इंग्लिश का कॉम्बिनेशन तो कुछ नहीं माँगता। हिंदी और इंग्लिश ऐसा सब्जेक्ट है इसके लिए कॉम्बिनेशन की ज़रूरत नहीं थी।
लेकिन फाइनल ईयर में तो नहीं था ना?
छोड़ दिए, आप छोड़ दिए थे बस हाँ, ये गलती कर गए, हाँ।
हाँ, तो कुल मिलाकर के अगर हम ये देखते हैं तो हम जितना जो कुछ पीछे पढ़ाई किए हैं, चाहे वो हम इंग्लिश पढ़े, सोशियोलॉजी पढ़े, इकोनॉमिक्स पढ़े या उससे पहले हमारा ग्रे- इंटर की बात कर लें, वहाँ हमारा संस्कृत भी रहा है, इंग्लिश, हिं- हिंदी तीनों सब ये लैंग्वेज रहा या फिर कंप्यूटर पढ़े, तो आज के अगर हम जो अ, डेली लाइफ़ है इसको देखते हैं, तो काफ़ी हेल्पफुल होते हैं हमारे लिए सारी चीज़ें मिल कर के हेल्प बहुत करती हैं।
हुँ। मेरा भी, हाँ, हुँ। हुँ।
हाँ।
तो उसको अब पॉज़िटिव लें या नेगेटिव लें, नेगेटिव लें तो अन्य लोगों की तरह हम रोते रहें कि मेरे मेरा एक कॉम्बिनेशन नहीं है, मेरे साथ ये दिक्कत है, वो दिक्कत है।
हुँ, तो
पॉज़िटिव ये है कि लाइफ़ में हम उसे यूज़ कर रहे हैं और उसका बेनिफिट ले रहे हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। आपकी लाइफ़ को देख के तो स- कितने लोग तो पॉज़िटिव सोचने लगे होंगे अभी, मुझे ऐसा लगता है। जैसे मैं, मुझे लगा ये तो बहुत सच में मैं बहुत पीछे हूँ, मुझे अपने आप को अपडेट करना चाहिए। तो मैं कैसे अपडेट करूँ, तो केवल क्या करती हूँ, चैनल में देखती रहती हूँ देखती रहती हूँ देखती और फिर एक डायरी रख ली हूँ।
हुँ, हुँ।
<chuckles> आपसे ही स- आपका एक वो कौन-सा कन्वर्सेशन था डायरी वाला, म- मेरे हाथ में अभी डायरी भी है क्योंकि अभी मैं आपसे बात कर रही हूँ ना कुछ-कुछ भूल जाऊँगी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। <chuckles>
हाँ, तो इसलिए किस-किस पे चर्चा करनी है मुझे, तो मैं लिख ली हूँ।
हुँ।
एक और बता दीजिए सर, मेरा जो नंबर जो है 90 तो नहीं है मेरा, 90 से कम है मेरा ये जूनियर वाले में, तो क्या अ, ये अ, टेट का नंबर कुछ प्रॉब्लम तो नहीं करेगा?
हुँ, ये ज़रूरी है। हुँ।
भर्ती में?
देखिए अ, टेट के नंबर का कोई डायरेक्ट रोल कहीं नहीं है, ठीक है? जो भी सुपर टेट अगर आप कहीं देंगी, जैसे जूनियर की बात कर रही हैं, तो जूनियर में भी अब सुपर टेट से होगा, तो वहाँ जो एग्ज़ाम होगा
हुँ।
उसका रोल होगा। अब जो है यूपी सरकार ने एकेडमिक तो हटा ही दिया है और टेट जो है, उसका कोई विशेष रोल नहीं है, 90 परसेंट आपका सुपर टेट का होगा, 10 परसेंट इंटरव्यू डेमो अगर होता है भविष्य में तो इस तरह का होगा।
हाँ।
नहीं तो सुपर टेट से ही होना है, एकेडमिक से नहीं होना है कुछ।
अच्छा।
और टेट का अगर कहीं रोल है भी, कहीं अगर होता भी है तो टेट आप बार-बार दे सकती हैं, उसको इम्प्रूव कर सकती हैं।
हुँ।
तो आपका जो पहले का टेट है, वो पूरा अ, पूरी तरह से वैलिड है, उसके बेस पर आप कोई भी फ़ॉर्म भर सकती हैं।
हुँ, हुँ।
अगर नंबर आप चाहती हैं और अच्छा करना, तो आप म- फ़ॉर्म भर कर के फिर से देते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, दे सकती हैं।
हुँ।
और जनरल के लिए 90 नंबर कंपल्सरी होता है, 90 या उससे ज़्यादा और ओबीसी, एससी, एसटी इनके लिए तो उम, 82 है, तो आपका कौन-सा कैटेगरी है?
हुँ। ओबीसी।
ओबीसी है तो कोई दिक्कत नहीं है, 82 से ज़्यादा होना चाहिए, 82 या 82 से ज़्यादा, तो आपका सब कुछ सही है, कोई दिक्कत नहीं है।
हुँ, हुँ। हुँ। हाँ, सर अब पढ़ने का ना मन तो नहीं बोलेंगे, टाइम भी नहीं मिलता है और फिर इतना दूर मुझे जाना पड़ता है ना, मेरा गोरखपुर घर है।
हुँ, हुँ।
कोलकाता टू गोरखपुर, जाने में इतना परेशानी होता है कि कोई फ़ॉर्म भरो तो उसका डेट भी कैंसल हो जाता है वहाँ पे।
हुँ, हुँ।
अब पता नहीं अभी तो नहीं हो रहा होगा क्योंकि उसकी इसी चिढ़ से मैं कितने दिन से फ़ॉर्म नहीं भर रही थी।
देखिए, सब कुछ हम जैसा चाहें, हम जैसा सोचे वैसा हो, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। तो जो हमारे सामने परिस्थितियाँ हैं, जो कंडीशंस हैं, जो कुछ हो रहा है, उसी में हमें ज- जो कुछ है करना है।
हुँ।
अगर हम हर वक़्त जो है नेगेटिव चीज़ें देखेंगे, शिकायत करेंगे, तो दावे से हम कह रहे हैं कोई अपने घर से एक कदम बाहर नहीं निकाल पाएगा। अगर किसी को नेगेटिव चीज़ें एक्सेप्ट नहीं करने आती हैं, वो घर से जैसे ही पैर बाहर निकालेगा, कहीं गंदगी दिख जाएगी, वो कहेगा नहीं-नहीं यहाँ तो गंदगी है, हम नहीं जाएँगे बाहर।
हुँ।
क्या वो बाहर निकल पाएगा? नहीं। तो हम बाहर निकलते हैं गंदगी होते हुए भी, चाहे बारिश का दिन हो, चाहे कोई भी समय हो, चाहे जितनी गंदगी होती है, अगर हमें जाना है कहीं तो हम निकलते हैं और उसी गंदगी से हो करके अपने आप को बचाते हुए जाते हैं, काम करते हैं और फिर चले आते हैं।
हुँ।
बिल्कुल लाइफ़ में भी ऐसा ही करना है। आस-पास बहुत कुछ नेगेटिव हो रहा होगा, बहुत कुछ अच्छा नहीं लग रहा होगा, लेकिन हमें उन्हीं में से होकर के गुज़रना है और अपने लिए बेहतर क्या विकल्प है वो चुनना है।
हुँ।
तो कहाँ एग्ज़ाम रद्द हो रहा है, क्या हो रहा है, जो इसको लेकर के बैठ जाएगा, फिर वो आगे नहीं बढ़ पाएगा।
हम्म।
तो इनको जो है एक्सेप्ट करते हुए आगे बढ़िए कि ये चीज़ें तो होती रहेंगी, हमें बस अपना प्रयास जारी रखना है, तो आप कर जाएँगी अच्छा।
हाँ सर, वो हम्म। श्योर श्योर सर, अब अब तैयारी है पूरी। हम अब जब जाग गए हैं तो ठीक से ही देखेंगे दुनिया को।
हुँ।
हम्म,
तो बस हर महीने की 1 तारीख को यही पेन और पेपर उठाइए और डिसाइड कीजिए कि मेरे पास 24 घंटे हैं, इस 24 घंटे में 8 घंटे तो हम सोएँगे, आराम करेंगे। अब चाहे वो एक बार में सो लें 8 घंटे, चाहे उसको 2 भाग में बाँट लें 6 घंटे, 2 घंटे इस तरह से।
या
वो 8 घंटे हो गए, उसके बाद बचे 16 घंटे। तो हर महीने की 1 तारीख को 16 घंटे का टाइम टेबल बनाइए कि इस 16 घंटे में अब आप क्या करना चाहती हैं।
बस मुझे लग रहा है कि जैसे आप बताएँ सुपर टेट बहुत इंपॉर्टेंट है। सुपर टेट मतलब कब कोई भी भर्ती निकलता है उसके पहले निकलता है क्या सुपर टेट सर? ये तो मुझे जरा मालूम नहीं है।
हाँ, सुपर टेट सुपर टेट का मतलब ये है कि वो भर्ती के लिए ही कराया जा रहा है। तो जब भी कोई भर्ती आएगी सुपर टेट होगा, तो आप बस सुपर टेट का सिलेबस लेकर फ़ोकस कीजिए तो सु जब आप उसकी तैयारी करेंगी तो सुपर टेट आएगा, उसमें भी वो काम आएगा जो हम बता रहे हैं, वर्षवार नियुक्ति, हर कक्षा में शिक्षक योजना, वहाँ पर हो सकता है इंटरव्यू, डेमो वगैरह हो, तो वहाँ पर भी पढ़ाई ही तो काम आएगा, तो सुपर टेट का सिलेबस लेकर पढ़िए।
हम्म हम्म हम्म। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
वो
तो ये सुपर टेट का सिलेबस में क्या वन टू फाइव पूछेगा?
जिस भी लेवल का आप परीक्षा देंगी, अगर 1 टू 5 का दे रही हैं, तो क्वेश्चन तो 1 टू 5 के ही आएँगे, लेकिन उनका जो पूछने का लेवल होगा वो बढ़ जाएगा।
हम्म।
वो हो सकता है कक्षा 8 तक के लेवल पर चला जाए या हो सकता है हाई स्कूल के लेवल पर चला जाए। जैसे मान लेते हैं हिंदी में ही है, वर्णमाला है, तो वर्णमाला तो छोटे बच्चों को पढ़ाया जाता है।
हम्म।
लेकिन यही वर्णमाला फिर क्लास 6 में भी आता है।
हम्म हम्म।
और वहाँ पर जब आता है तो बहुत डिटेल में स्पर्श व्यंजन और सारे स्वर व्यंजन पर पूरा जो उसका वर्गीकरण पढ़ाया जाता है।
अच्छा हाँ। हाँ हाँ।
वही फिर जा कर के अगर कोई जो है इस फ़ील्ड में ग्रेजुएशन कर रहा है या मास्टर डिग्री कर रहा है, तो वहाँ पर तो बहुत डीप में पढ़ाया जाता है, सारे माहेश्वर सूत्र क्या-क्या सब पढ़ाया जाता है बहुत डीप में।
हाँ हाँ।
तो है तो वही सब, जो बच्चा स्कूल में जा रहा है शुरुआत में उसे जो वर्णमाला सिखाया जा रहा है एबीसीडी क ख ग घ, वही तो है पूरी लाइफ चलने वाला, लेकिन लेवल ब बढ़ता चला जाता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म, अच्छा सर, ये सुपर टेट के लिए कोई बुक्स का नेम बता सकते हैं आप?
तो देखिए, जब भी मार्केट में आप जाएँगी सुपर टेट के बुक लेने, बहुत सारे बुक मिलेंगे।
हम्म।
वो बुक्स सिर्फ़ रेफ़रेंस बुक हैं, यानी कि एग्ज़ाम से 1 महीने पहले पढ़ने के लिए हैं कि आपने तैयारी कर रखा है।
हम्म।
अब आपको रिवीजन करना है तो वो बुक कोई भी लेकर के आप रिवीजन कर लीजिए, इस पर्पज़ से वो बनाए गए होते हैं।
हम्म।
लेकिन ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, उसी बुक को लेकर के डायरेक्ट प्रिपरेशन करते हैं और ऐसे लोग नहीं सफल हो पाते हैं और कॉम्पिटिशन के दौर में हो भी नहीं पाएँगे।
हाँ हाँ। ओ।
तो आपको जो है एग्ज़ाम से पहले 1 महीने पहले वो बुक तो पढ़ना ही है।
हाँ हाँ।
हुँ।
रिवीजन के पर्पज़ से देखना है कि क्या छूट गया है, क्या कर लिए हैं।
हाँ।
लेकिन उससे पहले सिलेबस लेकर के उस सिलेबस के अकॉर्डिंग डिटेल में डिस्क्रिप्टिव आपको पढ़ना होगा। यानी कि आपको हिंदी के लिए अलग बुक लेना होगा, इंग्लिश के लिए अलग लेना होगा, संस्कृत के लिए अलग लेना होगा, मैथ के लिए अलग लेना होगा, हिस्ट्री के लिए अलग, ज्योग्राफी के लिए अलग, पारिस्थितिकी तंत्र के लिए अलग और साइंस के लिए अलग, हर सब्जेक्ट का अलग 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 बुक लेकर के सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ना होगा।
अच्छा। अच्छा।
जो आप पूरा पढ़ हाँ बिल्कुल आती है, आपको ये हम नाम बता दें।
आती है मार्केट में ऐसी बुक? हाँ सर, बिल्कुल हेल्प होगा मेरा बहुत बड़ा।
अगर आप हिंदी पढ़ना चाहती हैं तो हिंदी की बहुत सारी किताबें हैं, आप लूसेंट की ले सकती हैं, सामान्य हिंदी, परीक्षावाणी की आती है उसकी ले सकती हैं, और भी कई पब्लिकेशन है उनके भी आते हैं।
अच्छा। अच्छा, हाँ। हुँ। अच्छा।
इंग्लिश के लिए लेना चाहें तो इंग्लिश के लिए बहुत छोटी सी किताब है बेसिक नॉलेज के लिए, ऑक्सफोर्ड की जूनियर इंग्लिश ग्रामर,
हुँ। अच्छा।
वो पचास रुपए के आसपास आती है। तो वो हो गया बेसिक बिल्कुल तैयारी।
अच्छा।
और प्रैक्टिस के लिए और अन्य चीज़ों को जो है तैयार करने के लिए आसान लैंग्वेज में तो लूसेंट की ही जनरल इंग्लिश आती है, वो थोड़ी महंगी है, चार सौ के आसपास होगी और मोटी होगी, बड़ी होगी।
हुँ।
इसके अलावा भी बहुत सारी मार्केट में इंग्लिश की किताबें हैं। आप जो है अगर मैथ पढ़ना चाह रही हैं तो मैथ के लिए आप जो है कक्षा छः से कक्षा छः से क्या कक्षा तीन से लेकर के कक्षा सात तक की मैथ की किताब स्कूल वाली पढ़ जाइए।
अ हाँ। हाँ।
खास तौर पे अगर आर एस अग्रवाल की मिल जाए स्कूल वाली किताब, कंपटीशन वाली नहीं।
ये जो एनसीईआरटी?
नहीं नहीं, एनसीईआरटी भी पढ़ सकती हैं, आर एस अग्रवाल साहब की भी पढ़ सकती हैं।
हाँ।
एनसीईआरटी पढ़ेंगी वो भी फायदा करेगा, काफ़ी हेल्प करेगा।
अ हुँ।
तो एनसीईआरटी भी पढ़ जाइए मैथ की, और आर एस अग्रवाल की भी लेकर के पढ़ जाइए।
एनस हुँ।
क्लास थ्री से क्लास सेवन तक, थ्री से जब पढ़ना शुरू करेंगी तो आसानी से हर चीज़ रिवीजन होता जाएगा, समझ में आता जाएगा।
अच्छा। हाँ, हाँ।
लेकिन ऊपर की किताब उठा लेंगी तो फिर वहाँ पर फिर टीचर चाहिए समझाने के लिए, और नीचे से जब पढ़ते हुए आएंगी, एक्सरसाइज जो है पूरा चैप्टर पढ़ के एक्सरसाइज वगैरह देखते हुए आएंगी तो टीचर की जरूरत नहीं पड़ेगी।
हुँ। सर ऐसा हाँ, मैं पढ़ाई हूँ ना पढ़ाती हूँ तो मुझे हिंदी का, इंग्लिश का और मैथ का तो नॉलेज है। तीनों सब्जेक्ट मैं पढ़ाई हूँ, हुँ।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन ये जो साइंस थोड़ा-सा साइंस है और हुँ।
आ रहे हैं, उस पर भी आ रहे हैं। अब आपको अगर पर्यावरण पढ़ना है तो पर्यावरण के लिए एनसीईआरटी कक्षा तीन से पाँच तक जो चलता है पर्यावरण वो पढ़ जाइए।
हुँ।
छः से आठ तक साइंस की जो चलती है वो पढ़ जाइए। इतना पढ़ने पर आपका पर्यावरण भी तैयार हो जाएगा, साइंस भी तैयार हो जाएगा।
अच्छा।
और इसके अलावा फिर आपको एडवांस नॉलेज, ये सब हम जो बात कर रहे हैं बुक की, ये बेसिक हो गया।
हुँ।
अब एडवांस पढ़ना है आपको पर्यावरण के लिए तो पारिस्थितिकी तंत्र आता है, लूसेंट का भी आता है, परीक्षावाणी का भी आता है।
हुँ।
आपको एडवांस अगर साइंस में पढ़ना है तो बायोलॉजी का, केमिस्ट्री का, फिजिक्स का, तीनों का जो है लूसेंट का या फिर परीक्षावाणी का अलग से आता है।
हुँ।
अच्छा, ये सब यूपी में मिलेगा ना? बंगाल में तो मिलेगा नहीं।
वहाँ भी मिल जाएगा, आप कहीं पर जो है ढूंढिए लुसेंट की किताब, परीक्षावाणी की किताब हर जगह।
हाँ, लूसेंट तो फेमस बुक है, लूसेंट की तो फेमस बुक है।
हाँ, तो वहाँ मिल जाएगा, नहीं भी मिलता तो ऑनलाइन ले लीजिए, आजकल तो मिल जाता है ऑनलाइन।
ये हाँ, एग्ज़ैक्टली सही बोले ऑनलाइन मिल जाएगा। हुँ, थैंक यू सर इसके लिए, ज़रूर मैं हुँ।
तो बुक्स जो है वो परीक्षावाणी, लुसेंट इनके जो है सारे बुक्स अलग-अलग हर विषय के आ गए हैं मार्केट में। तो पहले अलग-अलग पढ़िए, फिर जो एग्ज़ाम देना है उस एग्ज़ाम के लिए स्पेशल कोई बुक आई है मार्केट में, वो उस समय पढ़ करके रिवाइज़ कर जाइए।
अच्छा, अच्छा।
इतना जो कर लेगा 101% है कि वो जो है अगर अ, जितनी भी सीटें निकली हैं तो टॉप के जो अ, 25% सीटें होंगी जो कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे, उन टॉप के 25% में वो बंदा आ जाएगा जो इतना पढ़ लेगा।
हुँ। हुँ। अच्छा, तो ये सुपर TET कब तक होने की संभावना है?
यूपी के अंदर शिक्षक सेवा चयन आयोग का गठन होना है, नया आयोग है ये, जो पुराने आयोग थे सारे वो खत्म किए जा रहे हैं। तो ये आयोग का जो नियमावली वगैरह जारी हो गया है और सदस्यों का चयन होना है, जिसके लिए कि अभी इसी महीने आवेदन लिए गए हैं। अब जो है उनको शॉर्टलिस्ट करके सदस्यों का चयन महीने के लास्ट चल ही रहा है, हो सकता है इस महीने के लास्ट में या फिर फरवरी में हो जाएगा।
हुँ।
और जैसे ही सदस्यों का चयन हो जाएगा तो फिर अगली मीटिंग होगी अधिकारियों की, वो बैठ करके डिसाइड करेंगे कब क्या करना है, कैसे करना है।
अच्छा। हुँ।
उसके बाद वो कैलेंडर जारी करेंगे कि वर्ष में कब कब कौन सी भर्ती आएगी, कैसे आएगी, कैसे होगा।
अच्छा।
तो संभावना है कि मार्च में, अप्रैल में कैलेंडर आ जाए, या हो सकता है फरवरी के लास्ट तक ही आ जाए कैलेंडर, जल्दी अगर करें तो। तो आप बस तैयारी जारी रखिए, कभी भी भर्ती आ सकती है, सुपर TET कभी भी आ सकता है, तैयारी अपनी जारी रखिए।
अच्छा। अच्छा, जिन जो लोग ओवर एज हो गए उन लोग को भी तो मौका मिलेगा ना सर? ये तो कन्फर्म है ना?
देखिए, हमेशा फोकस करना चाहिए कर्म पर, फल तो मिल ही जाएगा।
जैसे
जैसे अभी पुलिस की भर्ती आई है तो उसमें 3 साल का छूट दिया गया है हर किसी को, जनरल को भी दे, दे दिया गया है।
हुँ। हुँ।
इसके पहले उनहत्तर हज़ार अड़सठ हज़ार भर्ती हुई है, तो उसमें शिक्षा मित्रों को आ, उम्र में कोई बाध्यता नहीं रखा गया।
हुँ, हुँ।
अट्ठावन साल के व्यक्ति भी जो है पाए हैं।
हाँ, हाँ, देखें हुँ, हुँ, हुँ।
तो अब कब कौन सी छूट दी जाएगी, गवर्नमेंट क्या प्लान कर रही है, वो तो आने पर ही पता चलेगा।
ये हुँ।
हाँ, लेकिन जो हो रहा है, देखा जा रहा है कि छूट दिया जा रहा है समय समय पर, जैसी जरूरत हो रही है उस हिसाब से, तो मानकर चलिए कि आगे भी छूट मिलेगा।
हुँ।
बस आप अपना कर्म कीजिए, तैयारी रखिए और जैसे ही कुछ आता है आपके लायक तो कीजिए। और वैसे भी ये हमने बताया वर्षवार नियुक्ति, हर कक्षा में शिक्षक योजना, ये भी आएगा, सुपर TET भी आएगा, तो बस तैयारी अपना जारी रखिए।
अच्छा। अच्छा सर ये आपका कोई व्हाट्सएप ग्रुप का अलग नंबर है क्या?
नहीं, जिस पर आपने कॉल किया है आ, यही नंबर है, इसी से ग्रुप चलता है।
वो तो वो ग्रुप
आप हमें मैसेज कर दीजिएगा, हम आपको ग्रुप का लिंक दे देंगे। अगर आप ग्रुप में नहीं है तो जुड़ जाइएगा।
ग्रुप में तो नहीं है लेकिन मैसेज आपको हम कई दिनों स- के पहले ही कर चुके हैं लेकिन अभी तक रिप्लाई आप नहीं दिए थे हम सोचे हाँ।
चूँकि पर डे जो है 200-300 लोगों के मैसेज आते हैं डेली। अब 200-300 में जो है मुश्किल से 5 या 10 लोगों का मैसेज देख पाते हैं जो टॉप पर होता है।
हाँ हाँ।
तो अगर किसी का नीचे चला गया है और फिर जो है और लोगों के मैसेज आते जाएँगे तो और नीचे होता चला जाता है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो अब अगर कोई व्यक्ति दोबारा मैसेज करेगा तो फिर से वो ऊपर आ जाएगा, हो सकता है तब जो है नज़र पड़ जाए।
हाँ सर ग्रुप में मुझे केवल लिंक दे दीजिए मैं वहीं पे क्योंकि हाँ आपका इतना बिजी शेड्यूल में से इतना टाइम
जैसे जितने भी जितने भी यूट्यूब पर वीडियो वगैरह पड़े हुए हैं, डिस्क्रिप्शन में जाएँगी तो वहाँ पर व्हाट्सएप पर भी एक चैनल बना हुआ है, उस पर भी हर चीज़ डालते रहते हैं, तो वहाँ से भी लिंक मिल जाएगा और आप मैसेज कर दीजिएगा तो हम
हम्म। मिला था कल मैं गई थी चेक की थी तो फेसबुक का मिला था मैं फेसबुक पे लिंक शेयर कर दी हूँ और मैं ऐड भी हो गई हूँ।
चलिए, तो वहाँ आपने देखी नहीं होंगी, नहीं तो फेसबुक का, व्हाट्सएप का, टेलीग्राम का सारा
व्हाट्सएप थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा समझ में आता है सर फेसबुक तो बहुत कम यूज करते हैं हम लोग कभी कभी जाते हैं।
चलिए कोई बात नहीं, तो आप हमें मैसेज कर दीजिएगा फिर से, हम आपको लिंक शेयर कर देंगे, सारे लिंक शेयर कर देंगे।
हम्म। अच्छा। अच्छा अच्छा ठीक है थे मैं अभी कर दूंगी। अच्छा सर ये जो लिस्ट है आपको अगर आपको मतलब प्रॉब्लम है तो रख सकते हैं सर लेकिन हाँ ये जो लिस्ट जारी हुआ है बारह हजार बारह हजार नहीं इक्यानवे शायद इक्यावन नहीं इक्यानवे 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 हाँ तो वो जो ये जो नेम लिस्ट में जो नाम है तो क्या ये ये उन्हीं लोग उन्हीं जो कैंडिडेट का नाम है जो लोग कोर्ट में गए थे कि कोई और भी है?
चलिए। हम्म हम्म। नहीं नहीं, बोलिए बोलिए। हम्म हम्म। बारह हजार इक्यानवे, हाँ। हम्म। बता दे रहे हैं, शॉर्ट में आपको बता दे रहे हैं।
हम्म
अभी आपसे बात करने से जस्ट पहले एक भाई साहब से बात हुई है और उनसे लंबी बात हुई है, इसी टॉपिक पर डिटेल में बात हुई है और आपके फ़ोन रखने के बाद आधे घंटे में वो यूट्यूब पर आ जाएगा, उसको आप पूरा सुन लीजिएगा ध्यान से, एक एक चीज़ बताएं, शॉर्ट में बता दे रहे हैं कि 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने ये भर्ती बंद किया, उससे पहले जो कुछ हुआ है उसी से संबंधित है ये लिस्ट, यानी नया कोई लिस्ट नहीं है, ये 2016 का लिस्ट है।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस वक्त जो कुछ चल रहा था उसी से संबंधित है, लेकिन इसको नया बता करके भ्रमित करके लोगों को अलग-अलग तरीके से बताया जा रहा है। लोग समझ रहे हैं कि ये कोई नई लिस्ट है, लोग समझ रहे हैं मेरा नाम नहीं है तो इसमें हमारा भी नाम जुड़ जाएगा। इस तरह की चीजें झूठ बोल बोल करके लोगों को याची बनाया जा रहा है, पैसा लिया जा रहा है।
हम्म।
ऐसा कुछ भी नहीं है। जिनका नाम है जिनका नाम नहीं है, दोनों में से किसी को कुछ नहीं मिलने वाला है, क्योंकि जो हाई कोर्ट का ऑर्डर है उसके अनुसार ये लिस्ट जो है फिर से इस पे काउंसलिंग होने जा रहा है।
अच्छा।
और हाई कोर्ट ने कहा है कि इस लिस्ट में जो नहीं है उससे कोई लेना देना नहीं है, और जिनका नाम है उन्होंने कभी भी पहले काउंसलिंग करवाया है तो ये काउंसलिंग जो हाई कोर्ट करवा रहा है, उनको इसमें प्रतिभाग नहीं करना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
यानी कि जब आप उसमें जाएँगे काउंसलिंग कराने तो लिखित में देना होगा कि मैंने पहले कभी भी कोई काउंसलिंग नहीं कराया है।
हाँ, हाँ। हुँ, हुँ।
तो इस लिस्ट पर बिल्कुल ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है और इस पर अभी जो थोड़ी देर बाद आने वाला है कन्वर्सेशन, वो पूरा आप सुनिएगा, डिटेल में एक एक चीज़ वहाँ चर्चा हुई है।
हुँ, हुँ। अच्छा, नहीं क्योंकि श्रावस्ती से मैं भरी थी, मैं ज़्यादा ज़िले तो भरी नहीं थी, सिर्फ़ 5 5 जिला हम्म।
हम्म हम्म हम्म।
उसमें श्रावस्ती का ओबीसी का फीमेल का अब 80 80 के लाइन में आने ही वाला था, उसी समय ये रद्द हो गई भर्ती, रद्द हो गई कि चली गई। तो अगर ऐसा होता तो हम लोग भी तो एलिजिबल थे सर, इसीलिए हम सोच रहे थे कि जो
यही यहीं से यहीं से लूट की शुरुआत होती है, जो बात आपने कहा हम भी एलिजिबल थे, ऐसा हुआ था, वहाँ कटा पैसा नहीं।
हुँ।
आप जितनी बातें बोल रही हैं ये आधी अधूरी बातें हैं। सिंपल में बस सुप्रीम कोर्ट ने एक कट ऑफ लगाया नब्बे एक सौ पाँच और गवर्नमेंट को कहा कि इनको नियुक्ति देकर आइए, लेकिन गवर्नमेंट जो थी वो सिर्फ बहत्तर हजार पदों पर ही भर्ती करना चाह रही थी, उससे ज़्यादा पर नहीं।
हुँ। हुँ।
तो उन्होंने नब्बे एक सौ पाँच काउंसलिंग तो सबको बुला लिया, सब लोगों ने करा लिया, लेकिन उन्होंने फिर जितने पद थे कैटेगरी वाइज फिल्टर करके उतने लोगों को नियुक्ति दिया, फिर सीटें खाली रह गई, तो कोर्ट जैसे जैसे आगे आदेश की वैसा वो करते गए।
हुँ।
फिर अंतिम में सुप्रीम कोर्ट ने इस भर्ती को बंद करने के लिए एक जो है गेम खेला कह लें, याचियों को कुछ नियुक्ति दिया। तो लोग जो है पूरा मैटर नहीं जानते हैं, तो जो कम नंबर याची नियुक्ति में पाए हैं उनको दिखा दिखा करके अन्य लोगों को भ्रमित किया जाता है। इसीलिए कह रहे हैं, हाँ आपको भी इसीलिए भ्रम है और आप नहीं समझ पा रही हैं, इसीलिए कह रहे हैं अभी जो आधे घंटे बाद आने वाला है ऑडियो वो आप सुनिएगा, उसमें एक एक चीज इसके बारे में क्लियर हो जाएगा।
हो सकता है मुझे भी हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
अब पुराने भर्ती में चाहे कोई पुरानी भर्ती हो, किसी को कोई नियुक्ति नहीं मिलने वाला है।
अच्छा ठीक।
ये लोग बार बार कोर्ट कचहरी कर रहे थे, तो कोर्ट ने इनसे नाराज होकर के इन पर पेनाल्टी लगाया कि दो दो हजार रुपये आप लोग जमा कीजिए और हल्फनामा दीजिए कि आप जो कह रहे हैं कि हमारी काउंसलिंग नहीं हुई है, तो हल्फनामा दीजिए कि पहले कभी कोई काउंसलिंग नहीं करवाए हैं और फिर काउंसलिंग करवाइए।
हुँ।
और जब आप हल्फनामा देंगे उसके बाद आपका क्या करना है, आप काउंसलिंग कराए थे कि नहीं कराए थे, वो हम जांच करके फिर आपके लिए क्या करना है हम तय कर लेंगे।
हुँ।
तो अभी ये लोग समझ नहीं रहे हैं हाई कोर्ट के ऑर्डर को और चंदा जो है लूटने में लगे हुए हैं, और अन्य लोग जो पढ़ ही नहीं रहे हैं कोर्ट का ऑर्डर, इनकी बातों को सच मान करके वो इसमें परेशान है, जिसका नाम है वो भी परेशान है, जिसका नहीं है वो भी।
अच्छा। हुँ। हाँ, मुझे भी हाँ, मुझे भी आज बोले थे, आज कल बोले थे 22 तारीख को आप फ़ोन कीजिए, आपको पूरा हम डिटेल बता देंगे। फिर मैं कॉल नहीं की उसके <laughs>
तो आराम से आराम से फोन कीजिए, रिकॉर्डिंग ऑन कीजिए, बात कीजिए, रिकॉर्ड कीजिए, वो हमें भेज दीजिए।
अच्छा ठीक ठीक है, इसलिए कर सकते हैं हम बात, लेकिन हम जब उसके बाद हम सर्च कर रहे थे तब ये टेट ऑल पास का देखे हम, तो यहाँ से लगा मुझे हाँ, यहाँ पे यहाँ की जानकारी से मैं पूरी सैटिस्फाइड हूँ।
हम तो हम तो हर किसी से हम तो हर किसी हर किसी से कहते हैं कि किसी का भी फोन आता है, आप किसी को फोन कीजिए, बड़े आराम से बात कीजिए। सामने वाला कहता है कि जो है मैंने हाथी को उड़ते देखा, हाँ हमने भी देखा है, बस हाँ में हाँ मिला दीजिए, सारी बातें कर लीजिए, रिकॉर्ड कर लीजिए।
अच्छा ठीक, ठीक।
फिर रिकॉर्डिंग क्या करेंगे आपको सेंड कर देंगे?
हमको सेंड कर दीजिए, फिर हम सुनते हैं, देखते हैं।
अच्छा ठीक है, पहले की भी
वो रिकॉर्डिंग वो रिकॉर्डिंग उसमें कुछ ऐसी बातें होंगी जो कि लोगों को जानना चाहिए, तो वो रिकॉर्डिंग डाल देंगे, लोग अन्य लोग सुन लेंगे, समझेंगे, जानेंगे क्या हो रहा है, क्या चल रहा है।
हुँ, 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 हुँ। अच्छा ठीक है ठीक है, तो मैं उनसे अभी बात करूँगी, हाँ, थोड़ी देर हुँ।
और एक और एक पीडीएफ भी हमने शेयर किया है एक कंप्लेन का, कि ये जो लोग इस तरह से भ्रमित करके करोड़ों-करोड़ों रुपए लूट रहे हैं, 2000 3000 रुपए एक व्यक्ति से ले रहे हैं, 25-50 हज़ार लोगों से ले रहे हैं, तो करोड़ों की लूट हो रही है हर बार।
हुँ। हुँ।
तो इन लोगों के खिलाफ एक बार जब तक कंप्लेन नहीं होगा, तब तक ये लोग सुधरेंगे नहीं क्योंकि कोई कंप्लेन करता नहीं है।
हुँ, हुँ। हुँ।
आपने ही इतने पैसे दिए, क्या आपका काम नहीं हुआ, तो आपने उनसे कभी पैसा माँगा या उनका कहीं कंप्लेन किया?
हुँ। हुँ।
कुछ नहीं।
नहीं।
इसलिए इनका मन बढ़ता जा रहा है, ये लोग जो है सबको बेवकूफ बना-बना के हर बार ऐसे ही झूठ बोल-बोल के पैसे ले रहे हैं, तो इसलिए हमने एक लेटर लिखा है कंप्लेन।
हुँ, वो मैं देखी थी वीडियो हाँ, बहुत अच्छा लगा, वो सुन के तो और अच्छा लगा कि हाँ, कुछ लोग जो लोग बेचारे भोले-भाले हैं, इतना अवेयर नहीं है, तो वो लोग थोड़ा-सा बचेंगे।
हुँ। तो बस कुछ नहीं करना है, वो लेटर जो है हमने नंबर भी दिया है अधिकारियों का, एक लिंक हमने दिया है, उस पर सारे अधिकारियों का नंबर है।
बच हुँ।
बस वो नंबर वहाँ से लेना है और अपने अधिकारी को, अपने जिले के या अपने स्टेट के अधिकारी को जिसको भी लगे, उनको व्हाट्सएप कर देना है और व्हाट्सएप करने में कोई पैसा भी नहीं लगने वाला है।
हुँ।
सिर्फ़ व्हाट्सएप कर देना है, वो खुद ही उनके व्हाट्सएप पे जैसे रिसीव होगा, तो उसपे आगे जो करना होगा, जो एक्शन लेना होगा वो लेंगे।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
तो
अगर ऐसी कोई बात होगा तो सर मुझे ज़रूर ज़रूर बताइए क्योंकि मेरा भाई है वहाँ पे गोरखपुर में वो टीचर है, टीचिंग लाइन में है, हाँ?
हुँ, हुँ।
और उसकी पहचान भी है, काफ़ी पहचान है उसकी, तो ज़रूर मैं हुँ, हुँ।
अच्छा। तो आप हमें आप हमें व्हाट्सएप कीजिएगा, हम आपको वो पीडीएफ भी दे देंगे, वो पोस्ट भी दे देंगे, आप उसको पढ़ लीजिएगा और फिर आपको जैसा उचित समझ में आए वैसा आप कीजिएगा।
अच्छा। अच्छा ठीक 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 है सर, हाँ।
हुँ, हुँ। ठीक है, तो रखें?
अच्छा ठीक है ठीक है सर, नमस्ते।
हुँ, हुँ, नमस्ते।